तो दोस्तों मैं इस वीडियो में मैं आप सबको ये बताऊंगा कि दोस्तों अगर आप चाहते हैं अमेज़न पे बैलेंस का पैसा बैंक में लेने के लिए, यानी कि दोस्तों अगर आपके अमेज़न पे बैलेंस में कुछ पैसा है, आप चाहते हो उस पैसे को आप अपने बैंक में ट्रांसफ़र करने के लिए, तो दोस्तों बहुत ही ईजी सा प्रोसेस है जिसको फॉलो करके दोस्तों आप बहुत आसान तरीके से आप अपने अमेज़न पे बैलेंस का पैसा बैंक में आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अभी तक आप सब लाइक नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। So without wasting time let's gets started. सबसे पहले आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपको अमेज़न एप्लीकेशन को कर लेना है ओपन। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब सिंपल आपको अमेज़न पे इस पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपका जो भी पैसा होगा अमेज़न पे बैलेंस में वो आपको देखने को मिल जाएगा। अभी आप देख सकते हो मेरे पास इधर एटी रुपीज़ है एंड मैं चाहता हूँ इस पैसे को मैं अपने बैंक में लेने के लिए। तो दोस्तों आपको कैसे क्या करना है चलिए हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको दोस्तों इधर से आ जाना होगा बैक। बैक आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको like PhonePe business, Paytm for business या फिर गूगल पे बिजनेस, यानी दोस्तों आपको मर्चेंट अकाउंट का आपको क्यूआर कोड स्क्रीनशॉट लेना है। तो दोस्तों पेटीएम फॉर बिजनेस का जो क्यूआर कोड है, यानी कि मर्चेंट अकाउंट का जो पेटीएम का क्यूआर कोड है वो आपको दोस्तों पेटीएम एप्लीकेशन में ही मिल जाएगा। अगर आप चाहते हो फ़ोन पे या फिर गूगल पे का निकालने के लिए तो आपको एप्लीकेशन में जाना पड़ेगा। तो वैसे दोस्तों अगर आप पेटीएम मर्चेंट अकाउंट का अगर आप चाहते हैं क्यूआर कोड निकालने के लिए तो ये जो क्यूआर कोड है ये आपके पेटीएम एप्लीकेशन में ही मिल जाएगा। तो आपको सिंपल पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। आप कोई भी दोस्तों आपको दोस्तों मर्चेंट अकाउंट का क्यूआर कोड आपको इधर निकालना पड़ेगा। तो सिंपल आपको बिजनेस पे क्लिक कर देना है। Then आपको इस तरह का करना है स्क्रॉल एंड उसके बाद पेमेंट एज सेटलमेंट इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका इधर क्यूआर कोड शो हो रहा है, जैसे कि भी आप देख सकते हैं मेरा जो पेटीएम मर्चेंट अकाउंट का क्यूआर कोड है वो आपको इधर देखने को मिल रहा होगा। अब आपको इधर से एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। आप चाहें तो दोस्तों आप फ़ोन पे बिजनेस या फिर गूगल पे मर्चेंट अकाउंट का भी दोस्तों आप क्यूआर कोड आप ले सकते हैं। दोस्तों आप इस पैसे को आप जिस भी बैंक में लेना चाहते हैं उस बैंक का आपको मर्चेंट अकाउंट का क्यूआर कोड आपको ले लेना होगा। उसके बाद आपको सिंपल अमेज़न एप्लीकेशन को कर लेना है ओपन। Then आपको अमेज़न पे पर क्लिक कर देना है और स्कैन एनी क्यूआर इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा स्कैन फ्रॉम गैलरी, तो आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। अब जो आप स्क्रीनशॉट लिए हैं आपको उस पर एक बार क्लिक कर देना है। जो मर्चेंट का क्यूआर कोड है उस पर आप दोस्तों गूगल पे फॉर बिजनेस या फिर पेटीएम फॉर बिजनेस या फिर दोस्तों आप फोन पे बिजनेस से जाकर दोस्तों आप इस क्यूआर कोड को आप ले सकते हैं। तो आपको एक स्क्रीनशॉट उधर से जाकर आपको ले लेना है। Then आपको उस क्यूआर कोड पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। Then आपको देखने को मिल जाएगा अमाउंट वाला ऑप्शन। तो आप जितना भी पैसे ट्रांसफर करना चाहते हो आप अपने बैंक में Amazon pay balance to bank, उतना दोस्तों आपको इधर अमाउंट एंटर कर देना है। दोस्तों मैं चाहता हूँ एटी रुपीज़ ट्रांसफर करने के लिए, तो मैं इधर एटी रुपीज़ डाल दिया। मैं चाहता हूँ दोस्तों इस पैसे को मैं अपने बैंक में लेने के लिए, यानी कि Amazon pay to bank transfer करने के लिए, तो मैं दोस्तों उतना अमाउंट डाल दिया, आपको अपने हिसाब से अमाउंट डाल देना है। देन आपको सिंपल कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा पे विथ अमेज़न पे वॉलेट। तो अभी आप देख सकते हो अमेज़न पे बैलेंस में जो भी आपका पैसा होगा वो आपको इधर शो करने को देखने को मिल रहा होगा, आपको उस पर एक बार क्लिक कर देना होगा। आप दोस्तों अगर शो मोर वाई टू पे अगर इस पर क्लिक करते हैं तो अभी आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो आपका ऐसे ही सिलेक्ट होना चाहिए, यानी कि अमेज़न पे वाले आपका जो भी अमेज़न पे बैलेंस होगा वो आपको इधर शो करने को देखने को मिल रहा होगा। अब आपको सिंपल पे पर क्लिक कर देना होगा। देन पे पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। वेट करने के बाद आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। तो अभी आप देख सकते हो पेमेंट जो है वो दोस्तों सक्सेसफुल हो गया है। अब दोस्तों आपको इधर से बैक आ जाना होगा। बैक आने के बाद दोस्तों आपको पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल रहा होगा। आप सिंपल आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है, देन आपको बिजनेस पर, उसके बाद इस तरह का करना है स्क्रॉल, देन आपको पेमेंट एज सेटलमेंट इस पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद अभी आप देख सकते हो एटी रुपीज़ आ गया है। तो दोस्तों आप कोई भी यूपीआई ऐप का आप क्यूआर कोड लिए होंगे लाइक फ़ोन पे बिजनेस या फिर गूगल पे फॉर बिजनेस, तो आपका जो भी पैसा होगा वो उसमें भी आपका ऐसे ही शो हो रहा होगा। अब आपको सिंपल व्यू ऑल पेमेंट इस पर क्लिक कर देना है। देन आपको देखने को मिलेगा सेटल नाउ. तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं अगर मैं इस पैसे को अभी सेटल करता हूं तो कुछ मुझे चार्ज लगेगा। एंड दोस्तों ये जो पैसा है वो इंस्टेंट यानी कि अभी मेरा बैंक में ट्रांसफ़र हो जाएगा। अगर दोस्तों अगर आप चाहते हो कोई चार्ज नहीं देने के लिए तो आपको वेट लेना है। दोस्तों ये जो पैसा है अगर आप आज ट्रांसफ़र किए हो तो दोस्तों ये जो पैसा है ये आपके बैंक में सुबह नौ से दस बजे के करीब आपके बैंक में पैसा क्रेडिट हो जाएगा। जो दोस्तों आप अपने मर्चेंट अकाउंट में बैंक ऐड कर रखे हैं उसमें ये पैसा चला जाएगा। तो वैसे कि दोस्तों मैं चाहता हूँ ये जो पैसा है मेरे बैंक में अभी ट्रांसफर हो जाए, तो सिंपल मैं दोस्तों मैं सेटल now पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ मुझे चार्ज लगेगा। एंड दोस्तों अभी आप देख सकते हैं एक रुपये से कम भी मुझे इधर चार्ज लग रहा है। तो अभी आपको सिंपल प्रोसीड टू सेटल इस पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको बस थोड़ा सा वेट कर लेना है। वेट करने के बाद दोस्तों जो आपका पैसा है वो आपका सेटलमेंट इधर आपको कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा, जैसे कि सेटलमेंट इन प्रोग्रेस। एंड आपको बस दो से तीन मिनट आपको वेट करना है, उतने के अंदर में दोस्तों ये जो पैसा है वो क्रेडिट हो जाएगा। जैसे कि भी आप देख सकते हैं मेरा पास पैसा अभी आ गया है। तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप अपने Amazon pay balance to bank transfer आप बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। एंड ये जो पैसा है वो आपके बैंक में इंस्टेंट आ जाएगा। अगर आप चाहते हो चार्ज नहीं देने के लिए तो आपको बस वेट कर लेना है। ये जो पैसा है वो आपके बैंक में कल आ जाएगा मॉर्निंग में। दोस्तों अगर आप कोई एप्लीकेशन के थ्रू अगर आप इस पैसे को बैंक में लेते हैं, यानी कि Amazon pay balance to bank transfer किसी एप्लीकेशन के थ्रू करते हैं, तो आपको कुछ ज़्यादा ही चार्ज लगते हैं। एंड दोस्तों वो जो पैसा है तब जाकर आपके बैंक में ट्रांसफ़र होता है। बट इस तरीके को फॉलो करके आप बहुत आसान तरीके से आप अपने Amazon pay balance to bank transfer कर सकते हैं बिना किसी चार्ज के। सो आई होप दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहले बनाए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को रिलेटेड आपका एनी कोई क्वेश्चन है तो दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं उधर आपको रिप्लाई दे दूंगा। सो दोस्तों आज के लिए बस इतने ही, मिलते हैं किसी से ही नेक्स्ट वीडियो में।